Hello, welcome to all in this YouTube channel Vidya Mantra. आज हम आपको एक नई जॉब अपडेट्स के साथ लेके आए हैं कि ये जॉब जो भी स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग का कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं और उन्होंने गेट दो हज़ार बाईस की परीक्षा दी हुई है, उनके लिए ये एग्जामिनेशन है। देखिए, ये जो रिक्रूटमेंट हमने लिया है ये all exam review dot com and exam book dot co dot in, मतलब उनकी किसी लिंक से मुझे मिला है, but this is very true. Engineers India Limited जो कि एक नवरत्न पी एस यू है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, कंसल्टेंसी ई पी सी कंपनी है, नवरत्न पी एस यू का स्टेटस मिला हुआ है, delivering world class project for its clients across the globe. पूरे वर्ल्ड में ये अपने प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, तो मतलब आपको ओवरसीज जाने का मौका मिलेगा, फॉरेन भी आप घूम सकते हैं प्रोजेक्ट्स के through. E I L provides unmatched opportunity to young engineering graduates to pursue their passion for engineering excellence and partner in their nation growth industry. जो वैकेंसी निकली होगी इस बार गेट दो हज़ार बीस से, वो मैनेजमेंट ट्रेनिंग की होगी। और मैं आपको बता दूं कि ये जो लमसम वैकेंसीज आई हैं, केमिकल इंजीनियरिंग में जिन्होंने गेट का पेपर दिया है और ग्रेजुएशन केमिकल इंजीनियरिंग में किया है, उनके लिए सिक्स वैकेंसीज आएंगी। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जिन लोगों ने ग्रेजुएट्स किया है और पेपर गेट दो हज़ार बीस बाईस का पेपर मैकेनिकल इंजीनियरिंग से दिया है, उनके लिए थर्टी फाइव वैकेंसी रहेंगी। और CIVIL इंजीनियरिंग में जिन लोगों ने किया है उनके लिए ट्वेल्व वैकेंसीज रहेंगी। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए थर्टीन वैकेंसी, और जिन लोगों ने इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग से गेट दो हज़ार बाईस दिया है और उनके पास इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग की डिग्री है या फाइनल ईयर में है, वो उनके लिए नाइन वैकेंसीज हैं। ठीक है, तो अगर मैं देखा जाए यहाँ पे तो approximate seventy five number of the total vacancies, seventy five numbers of the total vacancy, thirty nine number vacancies जो हैं वो मैकेनिकल, CIVIL, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन की यहाँ से हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो ये वैकेंसीज आई हुई हैं, seventy five number of total vacancies हैं, जिसमें से थर्टी नाइन जो वैकेंसीज हैं और exclusive for project sites India and abroad, मतलब ये थर्टी नाइन वैकेंसीज जो इंडिया या अब्रॉड के लिए हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट साइट्स के लिए। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बता दूं कि ये जो पूरा सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो गेट दो हज़ार बीस बाईस से होगा। इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड एक नवरत्न कंपनी है, जिन लोगों ने इस डिसिप्लिन में गेट ट्वेंटी ट्वेंटी टू दिया है उनके लिए होगा। और जो वैकेंसीज आएंगी उसमें रिजर्वेशंस होगा E W S, S C S T, O B C और as per the government guidelines. Interested eligible candidate who wish to apply, जो अप्लाई करना चाहते हैं मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए, और वो गेट दो हज़ार बाईस में अपीयर होना उनके लिए ज़रूरी है इन इन डिसिप्लिन्स में।
और जो एडवर्टाइजमेंट आएगा, रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो होगा वो स्टार्ट होगा, वो बाईस फरवरी ट्वेंटी सेकेंड फरवरी रात बारह बजे से शुरू हो जाएगा और ग्यारह बज के उनसठ मिनट रात चौदह मार्च दो हज़ार बाईस तक ये ओपन रहेगा। विंडो ओपन रहेगी ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करने की। तो engineers India dot com website description में मैं लिंक दे दूंगा। ये विंडो ओपन होगी ट्वेंटी सेकेंड फरवरी से लेकर चौदह मार्च के बीच में, जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट स्टेज में जो प्रोसेसेस होंगी, लाइक जी शॉर्टलिस्टिंग होगी सबसे पहले। शॉर्टलिस्टिंग के बाद कंपनी कॉल करेगी कि भाई आप लोग आइए इंटरव्यू दीजिए। इंटरव्यू के बाद क्या कहते हैं, फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद लिस्ट निकलेगी और आपकी ज्वाइनिंग होगी। और बहुत अच्छे पर्क्स मिलते हैं। और एम टी है तो सीधे ई टू स्केल में आपकी ज्वाइनिंग होगी। जब डिटेल एडवर्टाइजमेंट आएगा तो आपको चीज़ें पता चलेंगी। जो एडवर्टाइजमेंट आएगा H R D recruitment advertisement two thousand twenty one twenty two oblique twelve, ये जो एडवर्टाइजमेंट आएगा। तो this is a very good opportunity for who are graduating in twenty twenty and appeared in the grade twenty twenty two, और uh, जो लोगों ने पास आउट कर लिया है और वो भी अपीयर हुए हैं उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है, बशर्ते आप सारी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको फुलफिल कर रहे हैं। तो again wishing you all the best. आप सभी लोग अप्लाई करिए, जिनके गेट्स में अच्छे मार्क्स आएंगे उनका सिलेक्शन होने के चांसेस पूरे रहेंगे। और ये बहुत अच्छी जॉब है आ, इंडिया में भी जॉब करने के लिए और अब्रॉड में भी जॉब करने के लिए, ठीक है। सो, ऐसे ही हमारे लेटेस्ट जॉब वीडियो अपडेट से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आप बेल आइकन भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपको हमारे वीडियोस की लेट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और ये नॉलेज अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिएगा जो लोग रियली प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगेन मेरा thank you सबसे पहले एग्जाम बुक डॉट को और जो ये एग्जाम बुक डॉट को और all exam review dot com पे जहाँ से ये मैंने नोटिफिकेशन लिया है। EIL की वेबसाइट पे नोटिफिकेशन आ जाएगा बाईस फरवरी के आसपास, तो वहां से भी आप देख सकते हैं। डिटेल नोटिफिकेशन पहले पढ़ लीजिएगा एलिजिबिलिटी को चेक करने के लिए। Okay, again wishing you all the best from on the behalf from on the behalf of Vidya_Mantra team. Okay.